मनस्यंत वचनस्यंत कर्मण्यंत दुरात्मन दुरात्मनाम। अर्थात दुर्जन लोग मन से कुछ और रखते हैं और वचन से कुछ और बोलते हैं और काम कुछ और करते हैं। मनस्वी कार्यार्थो न गणयति दुखं न च सुखम। मनस्वी कार्यार्थी पुरुष सुख और दुख की परवाह नहीं करते। मनो जित्वा ध्रुवो जय, मन को जीत लेने के पश्चात और सब स्थान विजय निश्चित है। मनोरथानाम तटा प्रवाह, मनोरथों के प्रवाह बिना तट के बहा करते हैं। मनो ही जन्मांतर संगतिज्ञम, मन जन्मांतर के संबंध को भी जानता है। ममेति च भवेन्मृत्युर्न ममेति च शाश्वतम। ममता ही मृत्यु है और ममता ही अभाव और ममता का ही अभाव मोक्ष है। मरणं प्रकृति शरीराणाम, मृत्यु शरीरधारियों का स्वभाव है। महाजनो यन गतः सपंथा, वही मार्ग है जिससे अधिक लोग जाते हों। महान महत्तेव करोति विक्रमम, महान पुरुष महान पुरुष के साथ ही अपना पराक्रम दिखाता है। माने मलाने कुतः सुखम, जब मान नहीं तो सुख कहाँ। मार्गस्थो नावसीदति, जो ठीक रास्ते पर चलता है वह कष्ट में नहीं पड़ता। मार्गारब्धा सर्वयत्ना फलंती, उचित मार्ग से प्रारंभ किए हुए सभी काम सफल होते हैं। मितं चसारं च वचो ही वाग्मिता, परिमित और सारयुक्त वचन बोलना ही वाग्मिता है। मित्रेण किं व्यसन काल परांगमुखेन, उस मित्र से क्या जो संकटों में परांगमुख रहे। मुखरतावसरे ही विराजते, समय पर बोलना अच्छा लगता है। मुंडे मुंडे मतिर्भिन्ना, प्रत्येक व्यक्ति का भिन्न भिन्न विचार होता है। मुहूर्त ज्वलितं श्रेयो न च धूमायितं चिरम, एक मुहूर्त भी जलते हुए रहना अच्छा, पर बहुत देर तक धुमाई धुआं जैसा रहना अच्छा नहीं।
मूढ़ परप्रत्यये नेय बुद्धि, मूर्ख जन दूसरों के कथनानुसार चला करते हैं। मूर्खस्य किंग शास्त्र कथा प्रसंगई, मूर्ख को शास्त्रों की बातों से क्या मतलब। मूर्खाणाम बोधको रिपुः, मूर्खों को समझाने वाला ही उसका शत्रु होता है। मृत्युरपि धर्मिष्ठं रक्षति, मृत्यु भी धर्मात्मा की रक्षा करती है। मेधावी वृद्ध सेवया, वृद्धों की सेवा से मनुष्य मेधावी होता है। मौनं स्वीकार लक्षणम, मौन धारण कर लेना स्वीकार का लक्षण है। यथा राजा तथा प्रजा, जैसा राजा होता है वैसा ही प्रजा होती है। यह क्रियावान सह पंडित, जो क्रियाशील हो वही विद्वान है। यत सारभूतं तदुपासनीयम, जो सारभूत वस्तु हो उसी का संग्रह करना चाहिए। यतो धर्मस्ततो जय, जहाँ धर्म रहता है वहाँ विजय होता है। यतोभ्युदयादयनी श्रेयसिद्धि स धर्म, जिससे मनुष्य का इहलोक और परलोक में अभ्युदय हो तथा अंत में मुक्ति प्राप्ति हो, वही धर्म है। यत्नवान सुखमेधते, प्रयत्नशील मनुष्य सुख प्राप्त करता है। यद्यदाचरित चरति श्रेष्ठ देवेतरो जनः, बड़े लोग जैसा आचरण करते हैं वैसा ही छोटे लोग भी आचरण करते हैं। ये यद भविष्यो विनश्यति, जो व्यक्ति भविष्य को ठीक ठीक चिंता नहीं करता वह विनष्ट हो जाता है। यत्र नीति बले चोभे तत्र श्री सर्वतोमुखी, जहाँ नीति और बल दोनों होते हैं वहाँ सब प्रकार की सुख समृद्धि प्राप्त होती है। यत्र ना नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, जहाँ स्त्रियों का समादर होता है वहाँ देवता का निवास होता है। यदेव रोचते यस्मै भवेतस्य सुंदरम, जो वस्तु जिनको अच्छी लगती है उसके लिए वही सुंदर होती है। यस्मादु द्विजते लोकः कथं तस्य भवो भवेत्, जिस मनुष्य से सब लोगों को त्रास होता हो उसका कल्याण कैसे हो सकता है। याचनांतं ही गौरवम, याचना से गौरव का विनाश हो जाता है। यां याञ्चा मोधावरमधिगुणे नाधमे लब्ध कामा, गुणवान मनु, मनुष्य के पास याचना का, का विफल हो जाना अच्छा, परंतु अधम पुरुष से याचना की पूर्ति नहीं अच्छी। यथार्थ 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 नहीं भुवने किपम किमप्यसाध्यम। यथार्थता पर रहने वाले के लिए संसार में कोई वस्तु असाध्य नहीं होती है। यथार्थ नहीं। भुवने किमप्यसाध्यम। यान्ति न्याय प्रवृत्तस्य तिर्यञ्चोपि सहायताम। जो मनुष्य न्याय के पथ पर चलता है, उसकी पशु पक्षी भी सहायता करते हैं। या लोकद्वय साधनी तनुभृतांग सा चतुरी। मनुष्य को वही चतुराई चतुराई है। मनुष्यों की वही चतुराई चतुराई है, जिससे दोनों लोग सिद्ध हो। यादृशी भावना यस्य सिद्धिर्भवति तादृशी। जैसी जिसकी भावना होती है, वैसी ही उसकी सिद्धि होती है। योग कर्मसु कौशलम। कर्म कुशलता ही योग है। रक्षन्ति पुण्यानि पुरा कृतानि। पूर्व धर्म के लिए किए हुए पुण्य मनुष्य की रक्षा करते हैं। राजा कालस्य कारणम, राजा काल का कारण होता है। रिक्तः सर्वो भवति ही लघु पूर्णतया गौरवाय। खाली सब कुछ हल्का होता है और जहाँ पूर्णता होती है वहीं भारीपन रहता है। लोभ पापस्य कारणम, लोभ पाप का कारण होता है। वरमेको गुणी पुत्रो न च मूर्ख शतान्यपि। एक ही गुणवान पुत्र अच्छा पर सौ मूर्ख पुत्र नहीं अच्छे। वनेपि दोषा प्रभवन्ति रागिणाम। रागयुक्त पुरुषों को वन में चले जाने पर भी दोष उत्पन्न हुआ करते हैं। लिखितमपि ललाटे प्रोझिझतुंग का समर्थ। ललाट में लिखे को कौन मिटा सकता है? वशे ही यस्येन्द्रियाणि तस्य प्रज्ञा प्रतिष्ठा प्रतिष्ठिता। जिसकी इंद्रियाँ वश में होती है, उसकी बुद्धि स्थिर होती है। वर्तमाने न काले न प्रवर्तन्ते विचक्षणा। बुद्धिमान व्यक्ति वर्तमान काल के अनुसार व्यवहार करते हैं। वस्तु दोष मनादृत्य गुणाश्चिन्वन्ति तद्विदः। गुण ग्राही जन वस्तु के दोष का अनादर कर उसके गुणों का ही संग्रह करते हैं। वादी दोषं न पश्यति। वादी मनुष्य अपना दोष नहीं देखता।